हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका tally और अकाउंट्स में। मैं हूं आपके साथ रोहित। आज की इस वीडियो में स्टडी करेंगे tally ERP 9 में आपको अकाउंटिंग फीचर्स के अंदर एक ऑप्शन आपको दिखाई देता है Budget एंड Scenario Management का। तो इसमें एक सेकंड ऑप्शन आपको दिखता है ऑप्शनल वाउचर का। तो ये क्या होता है और इसे tally ERP 9 में आप प्रैक्टिकल किस तरह से यूज़ करेंगे, तो आज की इस वीडियो में इसी बारे में हम बात करेंगे और आज को मैं प्रैक्टिकल सिखाऊंगा। तो अगर आप अकाउंटेंट बनना चाहते हैं या tally ERP 9 सीखना चाहते हैं तो मेक श्योर इस चैनल को Subscribe जरूर करिएगा। चलिए फटाफट वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे tally ओपन करेंगे, tally ERP 9, और फिलहाल मैं जाऊँगा वर्क इन एजुकेशन मोड क्योंकि मैं आपको सिखा रहा हूँ। इसको करेंगे एस्केप और उसके बाद आपको F1 दबा के अपनी जो भी आपकी कंपनी वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है। तो यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो अगर आपको कंपनी बनाना नहीं आता या सेलेक्ट करना नहीं आता तो इसके लिए इस चैनल पे जाके आप बाकी वीडियोस देखिए जिसमें मैंने विस्तार से चीज़ों को समझा रखा है। तो यहाँ पे मैंने कंपनी सेलेक्ट कर ली है। तो जो कंपनी है वो है ओप्पो मोबाइल। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है कंपनी मेरी ओपन हो चुकी है और हम आ चुके हैं अपने गेटवे ऑफ Tally में। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से दबाना है F11। F11 दबाने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप के फीचर आ जाएंगे, कंपनी फीचर। तो इसमें जो सबसे पहला ऑप्शन है जो आपको कहता है अकाउंटिंग फीचर का, इसमें आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आपको एंटर करना है और जाना है Budget एंड Scenario Management में, क्योंकि हम यही सीख रहे हैं, हम इसके अंदर ऑप्शनल वाउचर सीख रहे हैं। तो जैसे आप इसके अंदर जाएंगे ऑप्शनल वाउचर जो सेकंड ऑप्शन करता है इसको आपको कर देना है येस और इसको बाद आपको कर देना है इसको एक्सेप्ट। इसके बाद आपको एस्केप दबा के यहाँ पे बैक आ जाना है। चलिए मैं आपको बताता हूँ कि ऑप्शनल वाउचर करके जो ऑप्शन होता है ये क्या होता है। देखिए कभी कभार बिजनेस में ऐसी परिस्थिति आती है जहाँ पे कोई ट्रांजैक्शन आप करते हैं, उसको रिकॉर्ड भी करते हैं, लेकिन आप नहीं चाहते कि वो ट्रांजैक्शन आपके प्रॉफिट एंड लॉस में शो हो या आपके बैलेंस शीट में हो या आपके स्टॉक समरी में हो। तो ऐसे में जो ऑप्शनल वाउचर होता है बड़ा काम का आता है। तो ये क्या करता है, आपके ट्रांजैक्शन को हाइड कर देता है। कहाँ से हाइड कर देता है? Profit and loss, balance sheet और स्टॉक समरी से। चलिए आप मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ कि इस ऑप्शन को आपको किस तरह से यूज़ करना है अगर कोई ट्रांजैक्शन आपको हाइड करना है। तो चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जाएंगे इन इन्वेंट्री इन्फो में और यहाँ पे कुछ आइटम्स आप ऐड करेंगे जो आप एक्चुअली में बिजनेस में खरीदते हैं या सेल करते हैं। तो इस वीडियो में ये अज्यूम करेंगे कि हमने कुछ परचेज कर रखा है और उस ट्रांजेक्शन को हम हाइड करेंगे प्रॉफिट एंड लॉस और स्टॉक समरी से, ऑप्शनल वाउचर जो फीचर होता है इसकी मदद से। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन्वेंट्री इन्फो में जाके हम यहाँ पे स्टॉक ग्रुप को ऐड करते हैं। तो स्टॉक ग्रुप बेसिकली होता है कैटेगरी, किस कैटेगरी का सामान आप खरीद रहे हैं। तो चलिए एक कैटेगरी यहाँ पे हम ऐड करते हैं। तो नेम के आगे हम कैटेगरी लिख देते हैं इलेक्ट्रॉनिक, क्योंकि हम इलेक्ट्रॉनिक का सामान खरीदेंगे। तो ये हो गया, इसको हम डालेंगे प्राइमरी में और इसे हम करेंगे नो, इसे करेंगे एक्सेप्ट। इसके बाद हम एस्केप करके बैक आएंगे और इसके बाद आप फिर से जाएंगे यूनिट ऑफ मेजर में जो थर्ड ऑप्शन है, और यहाँ पे आपको उस यूनिट ऑफ सेल को मेंशन करना होगा, यानी कि जो भी आइटम आप खरीदेंगे वो किस यूनिट में बेचा जाता है या ख़रीदा जाता है। तो जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक का सामान है वो पीसेस में ख़रीदा जाता है, तो हम यहाँ पे शॉर्ट कोड लिखते हैं, शॉर्ट टर्म जो होता है पी सी एस पीसेस का, और यहाँ पे हम नाम डाल देते हैं P I E C S, यानी कि जो भी आप इलेक्ट्रॉनिक का सामान या जो भी आप खरीदोगे वो हम पीसेस में खरीदेंगे। इसको हम ज़ीरो डेसिमल प्लेसेस को हम ज़ीरो करेंगे और यहाँ पे ओके कर देंगे। और इसके बाद फिर से हम बैक आएंगे और सबसे इम्पोर्टेंट अब हम जाएंगे स्टॉक आइटम में। यहाँ पे उस आइटम को आपको एग्जैक्टली मेंशन करना है जो आप खरीदेंगे। चलिए यहाँ पे एक आइटम यहाँ पे हम ऐड करते हैं, वो हम कर लेते हैं एयर कूलर, और इसको हम डालते हैं कौन सा ग्रुप हमने बनाया था, इलेक्ट्रॉनिक, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक का आइटम हम खरीद रहे हैं। और यूनिट ऑफ सोल्ड क्या है, यानी कि किस यूनिट में हम खरीद रहे हैं, पीसेस में खरीद रहे हैं। और इसको एंटर दबा के स्किप करेंगे और इसे एक्सेप्ट कराएंगे। इसके बाद हम जाएंगे दोबारा से गेटवे ऑफ Tally में, मास्टर्स के अंदर जो अकाउंटिंग इन्फो इस पर आप ओके करेंगे तो आपको एक तीसरा ऑप्शन आपको अलग से दिखेगा। जैसे आप एफ वन में वो Scenario को येस कराएंगे तो यहाँ पे जो Scenario वाला ऑप्शन है इसको आपको ओके करना है और यहाँ पे आपको एक Scenario क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे आप किस टाइप का ट्रांजेक्शन हाइड करना चाहते हैं, परचेस का हाइड करना चाहते हैं, सेल का आप हाइड करना चाहते हैं प्रॉफिट एंड लॉस से या स्टॉक समरी से, वो आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। तो चलिए एग्जांपल के तौर पे हम एक परचेज का ट्रांजेक्शन करेंगे जिसे हम हाइड करेंगे। तो यहाँ पे हम Scenario जो ऐड करेंगे वो होगा Scenario फॉर परचेज। चलिए ऐड करते हैं। तो यहाँ पे Scenario ऑफ परचेज ऐड करने के बाद यहाँ पे आपको येस करना है और उसके बाद इंक्लूड के अंदर इसको आपको डालना है दोबारा से परचेज के अंदर। इस चीज़ आपको ध्यान रखना, परचेज का परचेज में जाएगा, सेल का सेल में जाएगा। तो यहाँ पे हम परचेज करें तो यहाँ पे एंटर मार के इसको यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। एक्सक्लूड के अंदर एंड ऑफ लिस्ट रहेगा और इसे यहाँ पे ओके कर देना है। इसके बाद बैक आना है और दोबारा से हम जाएंगे गेटवे ऑफ Tally में और इस बार जाएंगे हम ट्रांजेक्शन अंदर। सबसे जो पहला ऑप्शन है जो कहता है अकाउंटिंग वाउचर्स का, इस पर आपको ओके करना है। इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से दबाना है एफ नाइन जो कि परचेज की एंट्री होती है। चलिए अब हम परचेज करते हैं। तो देखिए जब भी आप परचेज करेंगे जो आपका सप्लायर है आपको इनवॉइस देगा, तो जो भी इनवॉइस है वो आप यहाँ पे मेंशन कर देना। उसके बाद डेट डाल देना, पार्टी नेम में अगर आप कैश में खरीदेंगे कैश कर देना, और ये सब पार्टी जिससे आपने खरीदा उसका डिटेल आपको यहाँ पर डालना होता है। एंटर डाल के आप स्किप भी कर सकते हो, ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। चलिए एंटर मार के स्किप कर लेते हैं। परचेज लेजर किस में जाएगा, परचेज में जाएगा। तो परचेज का लेजर हमारे पास नहीं है, शॉर्टकट दबाएंगे कीबोर्ड से ऑल्ट सी और परचेज का एक लेजर बना लेते हैं। इसको हम डालेंगे परचेज Account हमेशा परचेज में जाता है और इसको हम यहाँ पे ओके करा देंगे। अब यहाँ पे परचेज को परचेज में डाल दिया। इसके बाद आपको उस आइटम को यहाँ पे मेंशन करना है जो आपने खरीदा था। तो हमने क्या खरीदा है, एयर कूलर खरीदा है। तो एयर कूलर जैसे ए दबाएंगे तो यहाँ पे राइट साइड पे आप देख सकते हैं स्टॉक आइटम यहाँ पे मेंशन हो गया। इसको हम ओके कराएंगे। कितना हमने खरीदा, टेन क्वान्टिटी। रेट क्या डाल देते हैं, फाइव थाउजेंड।
और यूनिट ऑफ सोल्ड क्या है, किस यूनिट में हमने खरीदा है, हमने खरीदा है पीसेस में, तो पीसीएस लिख के आ गया और अमाउंट क्या हुआ फिफ्टी थाउजेंड। और एंड ऑफ लिस्ट करते हैं और यहाँ पे हम नरेशन डाल देते हैं being air cooler purchased for fifty thousand. तो यहाँ पे हमने नरेशन डाल दिया, इसको हम कर देंगे ओके। अब ओके करने के बाद हम बैक आएंगे और दोबारा से गेटवे ऑफ Tally में जाएंगे तो रिपोर्ट्स के अंदर अगर आप यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे परचेज दिखा रहा है फिफ्टी थाउजेंड की। और थोड़ा सा बैक आओगे और इसके नीचे जो स्टॉक समरी पे अगर आप जाओगे और यहाँ पे आप इलेक्ट्रॉनिक देखोगे, इसमें आप एंटर करोगे तो यहाँ पे बाकायदा आपको दिखेगा एयर कूलर आपने खरीदे दस पीसेस, जिसका रेट फाइव थाउजेंड था, तो टोटल वैल्यू हुई फिफ्टी थाउजेंड। तो यानी कि जो भी ट्रांजेक्शन अभी तक आपने रिकॉर्ड किया ये मेंशन हो रहा है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ इन ट्रांजैक्शन को आपको हाइड कैसे करना है प्रॉफिट एंड लॉस और स्टॉक समरी से, वाउचर ऑप्शन जो मैं ऑप्शन होता है इसकी मदद से। तो बहुत ही आसान है, आपको फिर से जाना है ट्रांजैक्शन में और अकाउंटिंग वाउचर्स में जाना है और इस बार परचेस में जैसे आप जाएंगे तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने कीबोर्ड से दबाना है कंट्रोल प्लस एल। जैसे आप कंट्रोल प्लस एल दबाएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन अलग से आ गया जो कहता है ऑप्शनल, और यही वो ऑप्शन है जिसमें अगर आपने अपने कीबोर्ड में परचेज में जाने के बाद कंट्रोल प्लस एल दबाओगे तो अब जो भी ट्रांजेक्शन आप यहाँ पे करोगे वो प्रॉफिट एंड लॉस और स्टॉक समरी में नहीं होगा, यानी कि वहाँ से पूरी तरह से हाइड होगा, बल्कि एक अलग जगह पे दिखेगा। तो चलिए फिर से हम यहाँ पे एक ट्रांजेक्शन करते हैं। चलिए यहाँ पे आपने परचेस किया, यहाँ पे जो सप्लायर उसका इनवॉइस यहाँ पे डाल दिया, डेट डाल दी, यहाँ पे कैश कर देते हैं, इसको हम स्किप कर देते हैं, एंटर डाल के परचेज में परचेज डाल देते हैं। फिर से हम एयर कूलर खरीदते हैं और यहाँ पे चलिए इस बार हम दो खरीदते हैं, दो खरीदते हैं जो हम नहीं चाहते आपके प्रॉफिट और लॉस और स्टॉक समरी में शो हो, यानी कि हम हाइड करेंगे। रेट वही डाल देते हैं, चेंज भी कर सकते हैं और यहाँ पे पीसेस रहने देते हैं और इसे टेन थाउजेंड कर देते हैं और यहाँ पे हम नरेशन डाल देते हैं being air cooler purchased for cash. ठीक है, चलिए ये नरेशन कुछ भी हम इसमें डाल देते हैं, ये चलिए मैं आपको सिखाने कर रहा हूँ। इसके बाद आप यहाँ पे एंटर करके ओके कर देंगे। अब जैसे आप बैक आएंगे फिर से आप रिपोर्ट्स के अंदर जब प्रॉफिट एंड लॉस में जाएंगे तो देखिए अभी भी फिफ्टी थाउजेंड ही दिखा रहा है। ठीक है, और अभी मैं यहाँ पे आपको स्टॉक समरी पे अगर लेके जाऊँ तो यहाँ भी आप देख सकते हैं अभी भी वो दस जो आपने पहले खरीदे थे वही मेंशन हो रहे हैं, जो बाद में आपने दो खरीदे वो यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। तो इस तरह से कुछ ट्रांजेक्शन जो आप नहीं चाहते कि आपके स्टॉक समरी या प्रॉफिट एंड लॉस में दिखे, तो जनरली ये फीचर जो अकाउंटेंट होते हैं वो हेरा फेरी करने के लिए करते हैं, तो ये चीज़ इस तरह से हाइड किया जाता।
और अगर आप ये चाहते हैं कि जो भी ट्रांजेक्शन आपने बाद में किए, जो यहाँ पे आपने हाइड कर रखे हैं, उनको देखे कैसे, तो इसके लिए आपको नीचे एक ऑप्शन आपको दिखेगा, सेकंड लास्ट ऑप्शन जो कहता है डिस्प्ले का, इस पर आपको यहाँ पे ओके करना है। और फिर से आपको सेकंड लास्ट ऑप्शन जो कहता है एक्सेप्शन रिपोर्ट्स, इस पर आपको ओके करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे एक नीचे एक ऑप्शन दिखेगा ऑप्शनल वाउचर का, जो हम सीख रहे थे, इस पर आपको ओके करना है। और जैसे आप ओके करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये ट्रांजेक्शन यहाँ पे आपको शो करेगा। एंटर करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दो कूलर आपने बाद में खरीदे थे जिसकी एंट्री आपने यहाँ पे हाइड कर रखी है। तो इस तरह से तो आप इस ट्रांजेक्शन को हाइड कर सकते हैं, लेकिन फिर भी अगर आपने ठान लिया कि नहीं आपको देखना ही है तो वो आप कैसे देखेंगे, तो इसके लिए आपको रिपोर्ट्स में जाना है और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आपको यहाँ पे ओके करना है। तो फिलहाल जो बाद में आपने एंट्री की थी वो यहाँ पे शो नहीं हो रही, आपको एरो की की से आपको परचेज में इस कर्सर को लेके आना है। और इसके बाद आपको अपने कीबोर्ड से क्या दबाना है, alt plus C. Alt plus C आप दबाओगे तो यहाँ पे आप डेट चूज़ कर लेना जो फाइनेंशियल ईयर है, जिस टाइम पीरियड के बीच में आपने जो बाद में जो ट्रांजेक्शन को आपने हाइड किया है वो ख़रीदा है, तो वो टाइम पीरियड आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद यहाँ पे आपको डिफ़ॉल्ट ही सेलेक्ट करना है और type of value to show में आपको क्या करना है, Scenario ऑफ परचेज सेलेक्ट करना है। ये वो Scenario है जो आपने क्रिएट किया था जिसकी एंट्री आप हाइड करना चाहते हैं, तो ये आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है और शो वेरिएंस में आपको यहाँ पे येस कर देना है। तो जैसे आप येस करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो बाद में आपने क्वांटिटी खरीदी थी वो कितनी है। तो फिलहाल ये प्रॉफिट एंड लॉस में ऐसे शो नहीं होगा, ऑल्ट प्लस सी आप दबाओगे परचेजेस के अंदर प्रॉफिट एंड लॉस के जाने के बाद, तो इस तरह से आप देख सकते हो कि अगर बाद की भी ऐड कर दी जाए तो कितने का वैल्यू टोटल हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हो। लेकिन ओवरऑल जो आपने अगर कोई एंट्री को ऑप्शनल वाउचर में रिकॉर्ड किया है तो वो यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस में और स्टॉक समरी में शो नहीं होती, पूरी तरह से हाइड हो जाती है। तो बेसिकली ये फीचर से हेरा फेरी करते हैं जितने भी अकाउंटेंट होते हैं। तो इस तरह से इस फीचर को आपको यूज़ करना है। तो अगर आपका अभी भी कोई डाउट है आप कमेंट करके पूछ लेना। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you so much for watching.